शब्द और वाक्य। शब्द जो वर्णों के मेल से बनाए जाते हैं और वाक्य जो शब्दों के मेल से बनाए जाते हैं। जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं, हिंदी वर्णमाला में चवालीस वर्ण होते हैं, ग्यारह स्वर और तैंतीस व्यंजन। इन्हीं वर्णों या अक्षरों के मेल से, के योग से शब्द बनते हैं। आपको यहाँ एक पिक्चर दिखाई दे रही है, एक चित्र दिख रहा है। यह चित्र है सूरज का। सूरज जो शब्द है बेटा, वह किन किन वर्णों से मिलकर बना है, देखते हैं। स, उ, र, अ, ज, अ। इसके बाद हम अगला जो शब्द देखेंगे वह है मछली, जो बना है म, अ, छ, अ, ल, ई वर्णों से मिलकर। अगला जो चित्र है वह है पर्वत का। पर्वत में जो वर्ण या अक्षर हैं वे हैं प, अ, र, व, अ, त, अ। तो देखा आपने, वर्णों के मेल से, अक्षरों के मेल से शब्द बनते हैं। शब्द के बाद हम जानेंगे शब्द की परिभाषा के बारे में। वर्णों के मेल को शब्द कहते हैं, वर्णों या अक्षरों के मेल को, जैसे वन, मगर, नल, हल। शब्द की परिभाषा के बाद हम देखेंगे शब्द के भेद। हिंदी व्याकरण में शब्द के दो भेद होते हैं, सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द। सबसे पहले हम जानेंगे सार्थक शब्द के बारे में। सार्थक शब्द जिन शब्दों का कोई अर्थ निकलता है वह सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे कमल, थर्मस, सड़क, ये सभी सार्थक शब्द हैं। सार्थक शब्द के बाद अब हम जानेंगे निरर्थक शब्द के बारे में। निरर्थक जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, जिनका कोई अर्थ नहीं है। जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं निकलता है वह निरर्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे कलम जो सार्थक शब्द है, यदि हम इसे निरर्थक के रूप में लिखेंगे तो मलक, क्या इसका कोई अर्थ है? नहीं। थर्मस, समरथ, सड़क, कड़स, कोई अर्थ नहीं है। ये है निरर्थक शब्द, जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं निकलता है।
अब हम देखेंगे बेटा वर्ण और शब्द में अंतर। वर्ण वर्ण अर्थात भाषा की सबसे छोटी इकाई। वर्ण या अक्षर, भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं, जैसे अ, आ, इ, क, ख, ग आदि। इसी तरह से जब हम वर्णों का मेल करते हैं, वर्णों का योग करते हैं तो शब्द बनते हैं। तो वर्णों के योग से शब्द बनाए जाते हैं, जैसे छ आ त आ छाता। वर्ण और शब्द में अंतर जानने के पश्चात अब हम देखेंगे वाक्य। जिस तरह से वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं, उसी तरह से शब्दों के सार्थक मेल से वाक्य बनाए जाते हैं। शब्दों के सार्थक मेल को वाक्य कहते हैं। जैसे हम बाजार जाते हैं, इससे बना है वाक्य हम बाजार जाते हैं। इसी तरह से एक और वाक्य है, पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं। तो ये है वाक्य की परिभाषा। इसके बाद अब हम देखेंगे वाक्य के अंग या वाक्य के भेद। वाक्य के दो अंग या दो भेद होते हैं। इसमें पहला जो अंग है, पहला जो भाग है वह है उद्देश्य। दूसरा जो भाग है वह है विधेय। आइए अब हम जानेंगे उद्देश्य और विधेय के बारे में। उद्देश्य की परिभाषा देखेंगे बेटा पहले। उद्देश्य वाक्य में जिसके बारे में कहा जाए उस व्यक्ति या वस्तु को उद्देश्य कहते हैं। जैसे बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, इस वाक्य में किसके बारे में बताया जा रहा है? बच्चे के बारे में। तो इस वाक्य में जो उद्देश्य है वह है बच्चे। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, इस वाक्य में पक्षी के बारे में बताया जा रहा है, इसलिए यहाँ उद्देश्य पक्षी है। इसके बाद हम देखेंगे विधेय। विधेय उद्देश्य के संबंध में जो बात कही जाए उसे विधेय कहते हैं। जैसे हम बाजार जाते हैं, हम उद्देश्य है और बाजार जाते हैं उसके बारे में बताया जा रहा है, इसलिए बाजार जाते हैं विधेय। इसी तरह से दूसरा जो हम वाक्य देखेंगे वह है दादी स्वेटर बुन रही है। इस वाक्य में स्वेटर बुन रही है, यह दादी के बारे में बताया जा रहा है। मतलब यहाँ उद्देश्य है दादी और उस उनके बारे में बताया जा रहा है कि स्वेटर बुन रही हैं, इसलिए विधेय हुआ स्वेटर बुन रही हैं।
शब्द वाक्य की परिभाषा को जानने के पश्चात अब हम देखेंगे पाठ के प्रश्नों के उत्तर के बारे में। पाठ के प्रश्नों के उत्तर जो आपको अपनी हिंदी व्याकरण कॉपी में, हिंदी कंपोजिशन कॉपी में डेट डालकर, पाठ का नंबर डालकर, पाठ का नाम डालकर सुंदर राइटिंग में लिखना है। पहला प्रश्न देखेंगे, शब्द किसे कहते हैं? जिसका उत्तर है, वर्णों के मेल को शब्द कहते हैं, जैसे वन, मगर आदि। वर्ण या अक्षर का जो मेल है वह शब्द कहलाता है। इसी के बाद अब हम दूसरा प्रश्न देखेंगे, शब्द और वर्ण में अंतर समझाइए। वर्ण जो है बेटा भाषा की सबसे छोटी इकाई है, जबकि वर्णों के योग से शब्द बनाए जाते हैं। वर्णों के अक्षरों के मेल से शब्द बनाए जाते हैं। इसके बाद हम अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर तीन, वाक्य की परिभाषा लिखिए तथा इसके भेदों के नाम लिखिए। तो जिस तरह से वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं, उसी तरह से शब्दों के सार्थक मेल को वाक्य कहते हैं। वाक्य के दो भेद होते हैं, उद्देश्य, विधेय। अगला प्रश्न है, विधेय की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो जिसका उत्तर है, उद्देश्य के संबंध में जो बात कही जाए उसे विधेय कहते हैं। जैसे हम बाजार जाते हैं। तो यह प्रश्नों के उत्तर है। पुनः समझाया जा रहा है, इसे आपको अपनी हिंदी कंपोजिशन कॉपी में डेट डालकर, पाठ का नंबर डालकर सुंदर हैंडराइटिंग में लिखना है। आशा है आपको शब्द और वाक्य किस तरह से शब्द बनाए जाते हैं, किस तरह से वाक्य बनाए जाते हैं, उनकी परिभाषा तथा भेद समझ आए होंगे। आपका दिन शुभ हो। Thank you.